नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक मार्च को महिलाओं के बैंक खाते में बरसेगा पैसा, यानी कि प्रत्येक महिला के बैंक खाते में एक हज़ार दो सौ पचास रुपये, एक हज़ार दो सौ पचास रुपये ये धनराशि महिलाओं के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफ़र करने जा रही है। यदि आप भी एक महिला है, आपका भी बैंक खाता है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। देखिए, मार्च के महीने में इस बार त्योहार आ रहे हैं, जिसमें Mahashivratri और होली का त्योहार है। इस बार सरकार महिलाओं को होली के त्योहार पर और शिवरात्रि के त्योहार पर ये एक बड़ा तोहफा उपहार देने जा रही है। किन महिलाओं को यह तोहफा मिलेगा, किन महिलाओं के बैंक खाते में यह धनराशि ट्रांसफर की जाएगी, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने जा रही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। इस बार मार्च माह 2024 में शिवरात्रि और होली का त्योहार है। किसी भी परिवार का त्योहार फीका ना रहे, सभी परिवार अपना त्योहार अच्छे से मना सके और परिवार की आर्थिक सहायता की जा सके। इसलिए सरकार का उद्देश्य है कि इस बार 1 मार्च 2024 को ही महिलाओं के बैंक खाते में ये धनराशि हस्तांतरित की जाए, ट्रांसफर की जा सके। सरकार की योजना के अंतर्गत 21 वर्ष से 60 वर्ष की विवाहित महिलाओं को एक हज़ार रुपये का, एक हज़ार रुपये देने का फैसला किया गया था और फिर इसकी पहली किस्त 10 जून को महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई थी, जारी की गई थी। दूसरी किस्त रक्षाबंधन त्योहार पर 2023 में ये राशि बढ़ाकर, यानी कि एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर एक हज़ार दो सौ पचास रुपये महिलाओं के बैंक खाते में दूसरी किस्त का पैसा रक्षाबंधन के त्योहार पर ट्रांसफ़र किया गया था। वर्तमान समय में इस योजना के अंतर्गत एक हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति महीना के हिसाब से महिलाओं को सालाना पंद्रह हजार रुपये दिए जाते हैं।
सरकार द्वारा घोषणा की गई थी हर महीने हर महीने की 10 तारीख को इस योजना की किस्त महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी और सरकार यह कार्य कर भी रही है। लेकिन इस बार त्योहारों को देखते हुए 1 March 2024 को ही दसवीं किस्त का पैसा महिलाओं के बैंक खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा ताकि महिलाएं यह त्योहार अच्छे से मना सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन सरकारी, इस सरकारी योजना में प्रदेश की स्थायी निवासी समस्त विवाहित महिला और विधवा महिला, तलाकशुदा महिला एवं परित्यक्ता समेत लाभ महिलाओं को दिया जा रहा है। यदि देखा जाए तो ये भी पेंशन जैसा ही है, जैसे कि दिव्यांगों को, विधवा महिलाओं को, तलाकशुदा महिलाओं को, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों को पेंशन राशि दी जाती है, तो इस योजना के अंतर्गत भी विधवा महिलाओं को भी, तलाकशुदा महिलाओं को भी और परित्यक्ता महिलाओं को भी यहाँ पर ये राशि इनके बैंक खाते में ट्रांसफर सरकार कर रही है, हर महीने ट्रांसफर की जाती है। वहीं महिलाएं खुद या उनके परिवार में कोई टैक्स पेयर नहीं होना चाहिए। यदि कोई सरकार को टैक्स देता है तो इस योजना का लाभ नहीं ले पाएगा। और परिवार की सालाना आय यदि बात करें तो परिवार की सालाना आय ढाई लाख रुपए तक होनी चाहिए। यदि किसी परिवार की सालाना आय ढाई लाख रुपए से अधिक है तो वह इस योजना का लाभ नहीं ले पाएगा। वे ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं जिनकी ढाई लाख रुपए यानी कि सालाना आय है। इस योजना के शुभ आरंभ के समय प्रदेश सरकार द्वारा ऐलान किया गया था कि एक हजार रुपये से शुरू किया जा रहा है और इसे तीन हजार रुपये प्रति महीना तक महिलाओं को दिया जाएगा। देखिए, जो पहली किस्त ट्रांसफर की गई थी वह एक हजार रुपये थी और सरकार का यह एक बड़ा ऐलान था, सरकार की बड़ी घोषणा थी कि हम इस योजना को एक हजार रुपये प्रति महीना से शुरू कर रहे हैं और आखिर तक हम इसको तीन हजार रुपये प्रति महीने तक लेकर जाएंगे, जो कि ये लाभ महिलाओं को दिया जाएगा। लेकिन महिला एवं बाल विकास मंत्री निर्मला भूरिया ने कहा है कि ladli behna yojana में दी जा रही राशि बढ़ाने का फिलहाल सरकार के पास कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। ऐसे में सभी बहनों को एक हजार दो सौ पचास रुपये प्रति महीना ही प्रति एक महिला के बैंक खाते में ट्रांसफर ये राशि की जाएगी।
ladli behna yojana के अंतर्गत 1 March 2024 को एक हज़ार दो सौ पचास रुपये धनराशि मध्य प्रदेश राज्य में निवासी महिलाओं के बैंक खाते में ये धनराशि ट्रांसफ़र की जाएगी। यदि आप भी एक महिला है, आपका बैंक खाता है और आप मध्य प्रदेश राज्य की निवासी है, आपने ladli behna yojana के अंतर्गत आवेदन किया हुआ है, तो आपको 1 March 2024 को एक हज़ार दो सौ पचास रुपये की धनराशि आपके बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।